अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं आप लोगों के टेंथ क्लास के रौशनी बुक का चैप्टर नंबर फाइव, जो कि ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए ये चैप्टर को मैं पढ़ा रही हूँ। इस चैप्टर का नाम है Arjun और ये भी एक afsana है, यानी कि कहानी है। और कौन सी कहानी है? ये Bangla kahani है, यानी कि ये afsana, ये कहानी बांग्ला भाषा में लिखी हुई है। bangali bhasa उसको बोला जाता है। बांग्ला भाषा बोलिए फिर bangali bhasa बोलिए, बात तो एक ही है। जिस तरह हम लोग हिंदी भाषा, उर्दू भाषा, अंग्रेजी भाषा बोलते हैं, बिल्कुल उसी तरह bangali bhasa भी बोली जाती है। पश्चिम बंगाल में, बांग्लादेश में इस तरह की भाषा बोली जाती है। ठीक है, तो ये कहानी bangali bhasa में लिखी हुई है। और किसने लिखी है, यानी कि इस afsana के मुसन्निफ़ कौन है, राइटर, लेखक कौन है, तो Mahashwetadevi है। Mahashwetadevi, इन्होंने ही इस कहानी को bangali bhasa में लिखा है। और जब ये कहानी को bangali bhasa में लिख दिया गया तो bangali bhasa से उर्दू में ट्रांसलेट किसने किया, तो shafey qidwai ने। इन्होंने ही bangali bhasa में लिखी हुई इस Arjun नामक कहानी को उर्दू में ट्रांसलेट किए, उर्दू में तर्जमा किए। कौन किए? shafey qidwai, ट्रांसलेटर है या मुतर्जिम है। ठीक है, अब डायरेक्ट हम लोग Arjun नाम के कहानी पर आते हैं और इसको समझते हैं कि इसमें क्या क्या बताया गया है। तो देखिए, इस Arjun नाम के अफसाने में ना बहुत सारे किरदार हैं, जैसे कि केतु, मोहिनी, डग्गा, पीताम्बर, विशाल महतो, राम हलदर। ये जितने भी कैरेक्टर हैं, ये सभी कैरेक्टर इस Arjun नाम के कहानी में रोल प्ले कर रहे हैं। ये सभी कैरेक्टर, सभी किरदार आप लोगों को इस कहानी में देखने को मिलेंगे। ठीक है, केतु जो है वो एक मजदूर है। ठीक है, क्या है? मजदूर है, जो मजदूरी करके अपने बीवी बच्चों का रोजी रोटी चलाता है, अपने पूरे घर की रोजी रोटी चलाता है। ठीक है, और केतु केतु की बीवी है मोहिनी। ठीक है, केतु की वाइफ कौन है? मोहिनी। जब केतु जेल चला जाता है तो मोहिनी केतु के जगह पर मजदूरी करती है। ठीक है, डग्गा और पीताम्बर भी केतु के जैसे क्या है, एक मजदूर है जो अपने घर की रोजी रोटी मजदूरी कर कर ही चलाते हैं। ठीक है, आगे है विशाल महतो। विशाल महतो जो है ना, ये एक ज़मींदार है और यही मजदूरी करवाता है केतु, डग्गा, पीताम्बर जैसे मजदूर से। और एक तरह से देखा जाए तो विशाल महतो ही है जो पेड़ की कटाई करवाता है। किससे करवाता है? तो केतु से करवाता है। और इस पूरे किरदार में जो मेन किरदार है, मेन कैरेक्टर है, जो इस कहानी में मेन रोल प्ले कर रहा है, वो केतु ही है देखा जाए तो। ठीक है, तो विशाल महतो क्या करवाता है? पेड़ की कटा कटाई करवाता है केतु से। और केतु क्या करता है? चार पाँच पैसे की लालच में अपने घर वालों की रोजी रोटी चलाने के लिए क्या करता है? पेड़ की कटाई करता है। और पेड़ की कटाई करने के बाद जेल चला जाता है, जंगल की कटाई। विशाल महतो बोलता है कि इतना दूर पेड़ काट देना है और हम तुमको पैसा दे देंगे। पैसे की लालच में आकर केतु क्या करता है? उतना जंगल की पेड़ की कटाई कर देता है। और जब पेड़ की कटाई करता है तो इसको तो पैसे मिल जाते हैं केतु को, और केतु अपने घर की रोजी रोटी चला लेता है, लेकिन पुलिस को इसको पकड़कर जेल लेकर चली जाती है। फिर जेल से आता है, फिर विशाल महतो इसको जिम्मेदारी देता है कि ये वाला पेड़ काट दो, जंगल काट दो। तो केतु क्या करता है, जंगल और पेड़ को काटते जाता है सिर्फ पैसे की लालच में और अपने घर की रोजी रोटी चलाने के लिए, और जेल भी जाता रहता है। और जब जेल जाता है तो मोहिनी मजदूरी करती रहती है केतु के जगह पर। ठीक है, आगे है राम हलदर। ये इसमें का बोलिए तो मेन खलनायक यही है, मेन विलन इस कहानी का, राम हलदर। यही बोलता है विशाल महतो को कि ये ये पेड़ की कटाई करवाना है, ये जंगल को साफ़ करवाना है, इस सबको साफ़ करवा दो, पेड़ की कटाई करवा दो, हम तुमको पैसे दे देंगे। तो राम हलदर विशाल महतो को पैसे देता है और विशाल महतो क्या करता है, वो सारा काम पेड़ की कटाई करने का, जंगल की सफाई करने का काम कौन किससे करवाता है, केतु से करवाता है। और केतु बेचारा चार पाँच पैसे की लालच में आकर उस जंगल की कटाई करता है और पेड़ पौधे की कटाई करता है और जंगल की सफाई करता है, और जिसके वजह से वो जेल भी जाता है। ठीक है, तो इसमें देखा जाए तो मेन खलनायक कौन है, राम हलदर। यही इसमें का मेन जड़ है, यही बोलता है पेड़ की कटाई करवाने के लिए। और ये जो केतु, डग्गा, पीताम्बर जैसे मजदूर रहते हैं, ये शाबर कबीले के रहते हैं। शाबर नाम का कबीला रहता है, जिस तरह हम लोग गाँव में रहते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह एक कबीला होता है। गांव से कम संख्या में जब लोग रहते हैं ना, उसको बोला जाता है कबीला। ठीक है, तो शाबर नाम का कबीला रहता है, उसी कबीले में केतु, डग्गा, पीताम्बर जैसे मजदूर रहते हैं और वो विशाल महतो और राम हलदर के कहने पर वो मजदूरी करते हैं। ठीक है, तो होता क्या है कि शाबर कबीले में एक बहुत ही पुराना वृक्ष रहता है, पेड़ रहता है। पेड़ को उर्दू में क्या बोलते हैं, दरख्त बोलते हैं। ठीक है, तो इस शाबर कबीले में बहुत ही पुराना दरख्त रहता है जिसका नाम रहता है Arjun. ठीक है, Arjun नाम का वो पुराना दरख्त बहुत ही पुराना रहता है, सदियों से चला आ रहा है वो पेड़, और उस पेड़ से लोगों को बहुत ज़्यादा लगाव है, बहुत ज़्यादा उस पेड़ को लोग मानते हैं, पूजा पाठ करते हैं, और जितनी भी शादियाँ, बारात, पूजा पाठ जितने भी होती है वो सब उस पेड़ के पास ही करवाते हैं। उस साबर कबीले के लोग बहुत ज़्यादा, जितने भी लोग रहते हैं उस उस Arjun नाम के पेड़ को बहुत ज़्यादा मानते हैं और उसी के पास जो कुछ भी करवाना होता है, फंक्शन, सब चीज़ वहीं पर करवाते हैं। ठीक है, तो उस Arjun नाम के पेड़ पर इस राम हलदर की नज़र पड़ती है और जब राम हलदर ने उस Arjun नामक पेड़ को देखा तो बहुत ज़्यादा लालच में आ गया। वो सोचने लगा कि सदियों पुराना ये पेड़ है, सदियों पुराना ये दरख्त है, इसको अगर बेच दूंगा तो मुझे बहुत ज़्यादा पैसे मिलेगा, बहुत ज़्यादा मुनाफा होगा। ठीक है, और लालच में आकर राम हलदर ने विशाल महतो से कहा कि किसी भी हाल में मुझे वो Arjun नामक जो पेड़ है उसको काट कर ला कर दो, तुम्हें जितना पैसा चाहिए मैं तुम्हें दूंगा। राम हलदर किससे बोला, विशाल महतो से बोला कि किसी भी हाल में मुझे वो पेड़ को काट कर ला कर दो, किसी भी हाल में मुझे वो Arjun नामक पेड़ चाहिए। ठीक है, अब विशाल महतो इसकी जिम्मेदारी केतु को सौंपी कि केतु तुम्हें किसी भी हाल में उस पेड़ की कटाई करनी है।
अब Arjun नामक पेड़ को काटना बहुत ही डिफ़िकल्ट था, क्योंकि बहुत सारे जितने भी शाबर कबीले के जितने भी लोग रहते हैं वो Arjun नामक पेड़ को बहुत ज़्यादा मानते हैं, बहुत ज़्यादा सम्मान करते हैं। तो केतु के लिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी Arjun नाम के पेड़ को काटना, बहुत डिफ़िकल्ट था। तो केतु क्या हुआ, उस Arjun नामक वृक्ष के पास गया और जाने के बाद सभी लोग वहाँ पर इकट्ठा हो गए और इतना बढ़िया एक्टिंग किया, इतना अच्छा लोगों को बेवकूफ़ बनाया, ऐसे लग रहा था कि केतु के अंदर कोई देवी देवता आ गए हों और वो खुद बोल रहे हों कि Arjun नाम के पेड़ को काट दो वरना अनहोनी हो जाएगी, ठीक है। और सभी लोग मतलब क्या हो गए, विश्वास कर लिए कि सच में केतु के अंदर क्या आ गया है, देवी देवता आ गए हैं लोग, और वो खुद बोल रहे हैं पेड़ की कटाई करने के लिए, तो पेड़ को कटवा देने में क्या हर्ज है। और गांव शाबर कबीले के जितने भी लोग रहते हैं सभी लोग पेड़ को कटवाने के लिए मान जाते हैं, क्योंकि उन लोगों का क्या भरोसा हो गया था, क्या विश्वास हो गया था कि केतु के अंदर देवी देवता आ गए हैं लोग और खुद देवी देवता ही बोल रहे हैं, ठीक है। तो सारे गाँव के लोग मान जाते हैं उस पेड़ की कटाई करने के लिए और अंत में Arjun नाम का पेड़ को काट दिया जाता है, ठीक है। और यहीं पर आप लोगों का Arjun नाम का ये afsana कहानी कंप्लीट होता है, ठीक है। अब इस चैप्टर के हम लोग क्वेश्चन आंसर को समझ लेते हैं फटाफट। मैं आप लोगों का रौशनी बुक ले ली, देखिए, और निकाल रही हूँ चैप्टर नंबर 5। हाँ, तो स्टार्ट होता है आप लोगों का मुख्तसर सवालात से, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, afsana Arjun किस जुबान में है और किसकी है, मुतरजिम का नाम लिखिए। afsana Arjun किस जुबान का है? तो बांग्ला जुबान का है, bangali bhasa में लिखा हुआ है। और ये Arjun नाम का afsana किसका है? Mahashwetadevi का है, इन्होंने ही ये afsana लिखा है। और इसके मुतरजिम कौन है? तो shafey qidwai, shafey qidwai, इन्होंने ही ट्रांसलेट किया है, ट्रांसलेटर है ये, ठीक है। दूसरा सवाल है, afsana Arjun के किसी 5 किरदारों के नाम बताएं। afsana Arjun जो है इसके 5 कैरेक्टर, किरदार का नाम बताना है। कोई 5 बता दीजिएगा, 1 2 3 4 5, कोई भी 5 बता सकते हैं आप लोग, किरदार का नाम बताना है, ठीक है। तीसरा सवाल है, afsana Arjun का मौजू क्या है, 5 जुमले में लिखिए। afsana जो Arjun है इसका मौजू क्या है, टॉपिक क्या है, किस चीज़ पर ये afsana लिखा गया है, ठीक है। तो ये तो साफ साफ दिख जा रहा है, ये जो afsana Arjun है ये ठेकेदारों, ज़मींदारों के जुल्म और मज़दूरों की गुर्बत पर ये लिखा गया है कि किस तरह ठेकेदार, ज़मींदार मज़दूरों पर जुल्म ढाते हैं और मज़दूर अपनी गरीबी हालत के लिए 4-5 पैसे की लालच के लिए उन ज़मींदार और ठेकेदार की के काम को अंजाम देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का। तफसीली सवालात की बात आती है, यानी कि तफसील से लिखना होता है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। सबसे पहला सवाल है, afsana Arjun का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए। afsana Arjun जो है इसका थीम बताना है कि इसमें क्या क्या है, ठीक है, कैसा कैसा ये कहानी है, ठीक है। दूसरा सवाल है, राम हलदर के किरदार का जायजा लीजिए। राम हलदर जो है, जो सबसे मेन खलनायक यही है, इसको आप इसके किरदार के बारे में लिखना है कि ये किस तरह के किस तरह का एक्टिंग किया है इस कहानी में, ठीक है। तीसरा और लास्ट सवाल है, दर्ज ज़ैल मुहावरात को अपने जुमले में इस्तेमाल कीजिए। ये मुहावरा है और इसका मानी आप लोगों को बताना है। दांत खट्टे करना, हथेली पर सरसों जमाना, आँख दिखाना, आसमान से तारे तोड़ना, नौ दो ग्यारह होना, ये सारे जितने भी ये मुहावरे ये तो बहुत आसान होते हैं, आप लोग खुद से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 5 क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट होता है, ठीक है। अब फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं देखूंगी कौन सा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मैं आप लोगों को वो पढ़ा दूंगी। इस चैप्टर से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक कीजिए वीडियोस को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आप तक सबसे पहले पहुँचेगी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।